हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. और आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं दो नए off campus रोल के बारे में, जिसका नोटिफिकेशन आईबीएम और विप्रो की तरफ से आया है। अगर आप दोस्तों बी बी टेक कर रहे हो, एम ई एम टेक कर रहे हो, MCA कर रहे हो, bsc कर रहे हो, BCA कर रहे हो, तो आप इन अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिसके बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बटन को जरूर ऑन करिएगा ताकि इस तरह का अपडेट आपको हमेशा मिलता रहे। साथ ही में दोस्तों अगर आप इंडिया की टॉप 50 स्टार्टअप्स कंपनियां जैसे कि कोड नेशन, अर्बन कंपनी, क्रेड, ऐसी कंपनियां जो कि 10 लाख से 26 लाख रुपए तक का पैकेज ऑफर करती है, इसमें जॉब पाना चाहते हैं, आप इन स्टार्टअप्स कंपनी में अपना रिज्यूम अपलोड कर रहे हो लेकिन आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट नहीं हो पा रहा है, तो इंडिया में पहली बार दोस्तों एक टूर्नामेंट पे पार्टिसिपेट करके आप इन बड़ी स्टार्टअप कंपनी में आसानी से जॉब पा सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों तीन अलग-अलग तरह का टूर्नामेंट हो रहा है, फ्रंट एंड डेवलपमेंट पे, बैक एंड डेवलपमेंट पे, बिजनेस पे। अगर आप इसमें किसी में भी अच्छे हो तो आप इसमें जरूर पार्टिसिपेट करिएगा, क्योंकि इसके जरिए आपको इन टॉप कंपनी में आसानी से जॉब मिल सकता है। इसे मिस मत करिएगा क्योंकि यहाँ पे बल्क हायरिंग होने वाली है और इसमें रजिस्ट्रेशन करने का जो लास्ट डेट है ये कल है। अगर आप इसमें और भी डिटेल पे जानना चाहते हो तो डिटेल वीडियो मैंने पहले ही बनाई है, उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिएगा। इस टूर्नामेंट पे पार्टिसिपेट करने के लिए दोस्तों आपको वन ट्रिपल नाइन रुपीज पे करना होगा, लेकिन अगर आप मेरा कोड SIS10 use करेंगे तो आपको यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसके बाद आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वन सेवन डबल नाइन ही पे करना है। ये अमाउंट दोस्तों काफी मिनिमम है। अगर आप इन बड़ी कंपनियों में जॉब पाना चाहते हो तो अगर किसी कंसल्टेंसी के थ्रू जाओगे या फिर दोस्तों अगर आप किसी पोर्टल के थ्रू जाओगे तो आपको अच्छा खासा पे करना होगा। तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करते हुए अप्लाई जरूर करिएगा। इससे रिलेटेड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों दोनों ही अपॉर्चुनिटीज के बारे में। पहले हम बात करेंगे आईबीएम के बारे में, फिर हम बात करेंगे जो नोटिफिकेशन विप्रो की तरफ से आया है उसके बारे में। तो दोस्तों आईबीएम ने अपने ऑफिशियल वेब पेज पे एक नया नोटिफिकेशन निकाला है, यह हाल ही में पोस्ट हुआ है। और एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे लिमिटेड नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन ही होने वाले हैं, मतलब यहाँ पे एंड डेट कुछ भी मेंशन नहीं है। जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन ज्यादा हो जाएंगे ऑटोमेटिकली ये जो जॉब पोस्ट है यहाँ से एक्सपायर हो जाएगा। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इसमें जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे जो जॉब रोल आपको देखने के लिए मिल जा रहा है वह है सॉफ्टवेयर डेवलपर का। और अगर बात कर ली जाए कि यहाँ पे आपकी क्या रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी होने वाली है, तो ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलपर जो भी टास्क करना पड़ता है, मतलब या तो आपको डिजाइनिंग फेज पे काम करना होगा या फिर आपको कोडिंग के फेज में, टेस्टिंग के फेज में, तो हर एक फेज में जो एसडीएलसी का हर फेज होता है, टेस्टिंग, डेवलपमेंट, कोडिंग, उन फेजेस में आपको यहाँ पे काम करना होगा। और अगर बात की जाए कि क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पे इन्होंने मांगी है, तो यहाँ पे जो रिक्वायर्ड टेक्निकल और प्रोफेशनल एक्सपर्टीज इन्होंने मांगा है वो है 0 टू 3 ईयर एक्सपीरियंस। तो अगर आप 2021 बैच के हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, इसमें 18 के हो, 19 के हो, 20 हो, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो 18 से 21 बैच के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप अगर अप्लाई करना चाहते हो तो आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो अच्छा होना चाहिए, एप्टीट्यूड स्किल यहाँ पे अच्छा होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ऐसा फ्रेशर भी यहाँ पे हायरिंग की जा रही है, तो एप्टीट्यूड स्किल और आपका जो वर्बल स्किल है ये अच्छा होना काफी ज्यादा जरूरी है। साथ में यहाँ पे इन्होंने मांगा है कुछ और भी चीजें, जैसे कि आप अगर कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो आप, तो आपको यहाँ पे एक ज़्यादा एडवांटेज हो सकता है। अगर आपने अपना बैचलर्स कंप्यूटर साइंस में करके रखा है, मतलब आपने अगर BCA किया है, bsc सीएस किया है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। engineering के स्टूडेंट हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, या रिलेवेंट फील्ड के हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, MCA के हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जैसे इन्होंने बताया कि आपको नॉलेज होना चाहिए डेटाबेस का, रिलेशनल डेटाबेस का आपको नॉलेज होना चाहिए। जैसे कि अगर आप ओरेकल पे काम कर लेते हो, माई एसक्यूएल पे काम कर लेते हो, तो आपको यहाँ पे काफी एडवांटेज हो सकता है। पाइथन लैंग्वेज अगर आपको आता है तो यहाँ पे सेलेक्ट होने के चांस आपके ज़्यादा हैं, और आपको बेसिक टू इंटरमीडिएट नॉलेज होना चाहिए और क्लाउड का भी आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ये चीज़ इन्होंने बेसिक स्किल सेट मांगी है। अगर आपको बेसिक पता है, मतलब आप डेटाबेस जानते हो, पाइथन पे बेसिक काम करना चाहते हो, उसमें आपने कोई प्रोजेक्ट छोटा सा बना के रखा है, तो आप इसके लिए जरूर अप्लाई कर देना। और जो भी स्किल यहाँ पे इन्होंने मांगी है उसे अपने रिज्यूम पे जरूर मेंशन करना, ताकि आपका रिज्यूम यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हो पाए। बात करें कैसे आप अप्लाई कर पाओगे। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई का एक फॉर्म मिल रहा है, अप्लाई पे आप क्लिक करोगे, एक फॉर्म आपको मिलेगा, इस फॉर्म को आपको फिल कर देना है। इसके बाद ये रिज्यूम की शॉर्टलिस्टिंग करते हैं और जो लोग शॉर्टलिस्ट होते हैं उनके रिक्वायर्ड ईमेल आईडी पे, जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होता है, उस पर आगे का नोटिफिकेशन आ जाता है। तो अब हम बात करते हैं जो दूसरा नोटिफिकेशन विप्रो की तरफ से आया है उसके बारे में। तो दोस्तों विप्रो ने फिर से WILP programme को लॉन्च कर दिया है। तो WILP programme के थ्रू सिर्फ और सिर्फ ऐसे स्टूडेंट जो कि अभी BCA कर रहे हैं या फिर bsc कर रहे हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप BCA या फिर bsc के स्टूडेंट नहीं हो तो आप इस अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। अगर बात कर ली जाए दोस्तों इस प्रोग्राम में अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो क्या एडवांटेज होता है, तो आपको यहाँ पे दोस्तों स्टाइपेंड सैलरी तो मिलती ही रहती है, प्लस साथ में विप्रो की तरफ से आपको एमटेक भी कराया जाता है और जो भी इसका खर्चा आता है वो सारा का सारा विप्रो के द्वारा ही बियर किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों अगर बात की जाए कि क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या मांगी गई है, क्या क्राइटेरिया है, तो अगर आपका टेंथ ट्वेल्थ अगर आप पास आउट हो, आपका कितना भी परसेंटेज आया था तो यहाँ पे फर्क नहीं पड़ने वाला है, आप टेंथ ट्वेल्थ में बस पास होने चाहिए। ग्रेजुएशन में आपका सिक्सटी परसेंट होना जरूरी है, अगर आपका सिक्सटी परसेंट ग्रेजुएशन में नहीं है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। ईयर ऑफ पासिंग मैंने आपको पहले बता दिया 2021 होने वाला है। और कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें मैंने आपको बताया कि BCA वाले अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप bsc कर रहे हो कंप्यूटर साइंस, IT, mathematics, statistics पे, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड के हो, फिजिक्स बैकग्राउंड के हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अदर जो यहाँ पे इन्होंने क्राइटेरिया बताया है कि आपका जो मैक्सिमम गैप है टेंथ से लेके ग्रेजुएशन के पहले तक, वो दोस्तों तीन साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और ग्रेजुएशन के दौरान आपका कोई भी गैप नहीं होना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने बताया है कि टेंथ ट्वेल्थ में कोई भी यहाँ पे परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है और BCA में आपका या bsc में आपका सिक्सटी परसेंट या अबव होना चाहिए। आपका जो बैकलॉग है वो क्लियर हो जाना चाहिए। मतलब पहले बैकलॉग था लेकिन सिलेक्शन के दौरान अगर आपका क्लियर हो चुका है तो आप यहाँ पे एलिजिबल होते हो। इसके लिए दोस्तों अगर आप भूटान या नेपाल के सिटीजन हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, मतलब इंडियन भी अप्लाई कर सकते हैं, भूटान वाले भी कर सकते हैं, नेपाल वाले भी कर सकते हो। तो अगर आपका कोई दोस्त भूटान पे रहता है, नेपाल पे रहता है तो उसके साथ भी जरूर से शेयर करिएगा। अब अगर बात की जाए यार कि यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो कितनी सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है, तो अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट हो जाओगे तो फर्स्ट ईयर में आपको यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड का स्टाइपेंड मिलेगा, सेकंड ईयर में सेवनटीन थाउजेंड हो जाएगा, थर्ड ईयर में नाइनटीन थाउजेंड हो जाएगा और फिर फोर्थ ईयर में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें कि सिलेक्शन कैसे होगा आपका, तो यहाँ पे इन्होंने सिलेक्शन का प्रोसेस भी बताया है कि आपको यहाँ पे पहले एक ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर करना होगा, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्निकल इंटरव्यू होगा। जो ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होगा उसमें आपसे एप्टीट्यूड के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि वर्बल एनालिटिक्स और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में बेस होंगे। और इसके अलावा आपका कम्युनिकेशन टेस्ट भी यहाँ पे किया जाएगा। जो लोग ऑनलाइन असेसमेंट को क्लियर करेंगे जो कि 80 मिनट्स का है वो नेक्स्ट राउंड पे जाएंगे, जहां पे आपका टेक्निकल राउंड और फिर एचआर राउंड होगा। इसमें जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो है दोस्तों 15 जुलाई, 15 जून के पहले, जुलाई के पहले आपको इसमें अप्लाई कर देना है। अप्लाई कैसे करोगे तो यहाँ पे आपको अप्लाई का एक बटन मिल रहा है जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक फॉर्म आता है, इस फॉर्म को आपको फिल करके सबमिट कर देना है। इसके ऊपर कैसे आपको फिल करना है इसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने पहले ही बना दिया है। अगर आपको इस फॉर्म को फिल करते समय कोई भी दिक्कत आए तो आप उस वीडियो को देख सकते हो, उसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। Thank you दोस्तों।